नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं वंदना सिंह। भारत में ओमिक्रॉन की संख्या जो कि अब बढ़कर 3071 तक पहुंच गई है। शुक्रवार को ये ओमिक्रॉन संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 3007 पर था। पाया जा रहा है कि ओमिक्रॉन संक्रमित मरीज जो अब ठीक हो रहे हैं उनकी संख्या 1199 तक पहुंच गई है। महाराष्ट्र में ओमिक्रॉन के बढ़ते हुए केसेस सामने आ रहे हैं, जहां पर ये आंकड़ा अब 876 तक पहुंच गया है। वहीं दिल्ली में 513 मरीज अभी तक सामने आए हैं। महाराष्ट्र में ठीक होने वाले मरीजों की बात करें तो 381 मरीज इस वेरिएंट से ठीक हो चुके हैं। वहीं दिल्ली में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या मात्र सत्तावन है। कर्नाटक में 333 और राजस्थान में दो सौ इक्यानवे मामले दर्ज किए गए हैं। वहीं केरल में ओमिक्रॉन के दो सौ चौरासी और गुजरात में 204, वहीं तेलंगाना में 123 और तमिलनाडु में 121 और हरियाणा में ओमिक्रॉन के 114 मामले दर्ज किए गए हैं। ओडिशा में 60, उत्तर प्रदेश में 31 और आंध्र प्रदेश में 28 मामले ओमिक्रॉन के सामने आए हैं। पश्चिम बंगाल में 27, गोवा में 19, असम में 9 और मध्य प्रदेश में ओमिक्रॉन के 9 मामले सामने आए हैं। उत्तराखंड में 8, मेघालय में 4 और अंडमान निकोबार में 3 मामले ओमिक्रॉन के सामने आए हैं। चंडीगढ़ में 3, जम्मू कश्मीर में 3, पांडिचेरी में 2, पंजाब में 2, चंडीगढ़ में 1, हिमाचल प्रदेश में 1, लद्दाख में 1 और मणिपुर में 1 ओमिक्रॉन के मामले सामने आए हैं। वहीं कर्नाटक में 26 और राजस्थान में एक सौ उनचास लोग ओमिक्रॉन से ठीक हो चुके हैं। केरल में 93, गुजरात में एक सौ इक्यावन, तेलंगाना में 47, तमिलनाडु में 121 और हरियाणा में ओमिक्रॉन के 83 लोग ठीक हुए हैं। ओडिशा में 5, उत्तर प्रदेश में 6 और आंध्र प्रदेश में 6 लोग ठीक हुए हैं। पश्चिम बंगाल में 10, गोवा में 19, असम में 9 और मध्य प्रदेश में ओमिक्रॉन के 9 लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। उत्तराखंड में 5 और मेघालय में 3 लोग ठीक हुए हैं। वहीं देश में पिछले 24 घंटे के दौरान कोरोना के एक लाख इकतालीस हजार नौ सौ छियासी मामले सामने आए हैं। ये बीते दिन के मुकाबले में इक्कीस फीसदी अधिक है। आप देख रहे हैं कि ये मामले दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। रोज इन ओमिक्रॉन के मरीजों की संख्या में बढ़ोतरी पाई जा रही है। जैसा कि पहले से बताया भी गया है कि ये 3 फरवरी पर ओमिक्रॉन अपने पीक पर होगा, अपने चरम पर होगा। तो हम सबको प्रयास करना है कि हम सब सुरक्षित रहें, स्वयं सुरक्षा के साथ-साथ अपने आसपास, अपने समाज, अपने देश की भी सुरक्षा का जिम्मा हमें उठाना चाहिए। और ये सुरक्षा तभी संभव हो सकती है जब हम कोविड नाइन्टीन के दिए हुए प्रोटोकॉल का पालन करें।
उसके लिए आपको मास्क का प्रयोग आवश्यक है। अपने हाथों को लगातार सैनिटाइज करते रहें। घर से बाहर आप तभी निकलें जब ज़रूरत हो, मतलब आवश्यकता अनुसार ही आप घर से बाहर निकलें, अन्यथा आप घर पर बैठ के ही अपने सारे काम को करें। इस वक्त कहीं पिकनिक पे जाना, कहीं दूसरी जगह घूमने जाना, इन सारी बातों को अवॉइड कीजिए। हम फिर आपके सामने हाजिर होंगे नए अपडेट्स के साथ। फिलहाल के लिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जय हिंद।